ओके दोस्तों, चलिए देखिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि वीन का विस्थापन नियम। तो इंट्रोडक्शन के लिए मैं बता दूँ, ये पार्ट नंबर थ्री है हमारे माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल के कक्षा ग्यारहवीं के फिजिक्स पेपर का। तो वीन का विस्थापन नियम जो है वो क्या कहलाता है? देखिए वीन का विस्थापन नियम कहता है, लिख लीजिए आप लोग इसको, क्योंकि ये क्वेश्चन जो है नियरली सभी प्रकार की हमारी जो परीक्षा बोध है, परीक्षा अध्ययन है, उसमें से आपको नहीं मिलेगा। ये चैप्टर के एंड में एक वीन की थ्योरी है उसमें लिखी हुई है, और ये यह जो है विकिरण संबंधित थ्योरी है। उसमें मेनली ये होता है कि lambda is inversely proportional to T. अब मैं आपको समझाता हूँ क्या है। लिखिए, वीन का विस्थापन नियम यह है, जब किसी वस्तु का तापमान बढ़ाया जाता है, जब किसी वस्तु का तापमान बढ़ाया जाता है तो वस्तु से उत्सर्जित ऊर्जा के अधिकतम मान के बाद, तो वस्तु से उत्सर्जित ऊर्जा के अधिकतम मान के बाद और अधिक ताप बढ़ने पर, और अधिक ताप बढ़ने पर पर तरंग दैर्ध्य घटती जाती है, घटती जाती है। समझ रहे हैं? मतलब अधिकतम ऊर्जा स्तर के आप ऊपर जा चुके हैं, उसके बाद भी आप ताप बढ़ाएँगे तो तरंग दैर्ध्य बढ़ती घटती जाती है। और इस सिचुएशन में क्या लिखेंगे, तथा दिए गए ताप पर, ताप पर तरंग दैर्ध्य का मान, का मान परम ताप के व्युत्क्रमानुपाती होता है, परम ताप के व्युत्क्रमानुपाती होता है, होता है। ओके, इसे ही वीन का नियम कहते हैं, इसे वीन का नियम कहते हैं। अब आप इस, इसको बोलते हैं lambda is inversely proportional to T. Okay, lambda is inversely proportional to T.
तो आप इस चीज़ को ऐसे समझिए, मैं आपको एक एग्जांपल दे देता हूँ कि अगर आप किसी चम्मच को गर्म कर रहे हैं, किसी स्पून को गर्म कर रहे हैं, तो बताओ अगर ये बहुत ज़्यादा गर्म हो चुका होगा, चलो सिचुएशन मैं दे देता हूँ कि इसमें दो कलर आपको दिखाई देते हैं किसी चम्मच को गर्म करते समय, एक लाल कलर और एक नीला कलर। तो बताइए जब ये बहुत ज़्यादा गर्म हो चुका होगा तो आपको कौन सा कलर दिखाई देगा, लाल कलर या नीला कलर? जब ये बहुत ज़्यादा गर्म हो चुका होगा तो आपको किस कलर का दिखाई देगा, लाल कलर या नीला कलर? मतलब एक्सट्रीम कंडीशन है, चम्मच को आपने गर्म किया है तो लाल कलर का दिखाई देगा कि नीला कलर का दिखाई देगा? ये जो आपको कलर दिखाई देते हैं ये वीन के नियम से ही होते हैं दरअसल, इसलिए मैंने आपसे ये क्वेश्चन पूछा है। तो आप किसी चम्मच को आप गर्म करिए बर्नर के ऊपर रख के गैस के, तो पहले क्या होगा, पहले वो लाल कलर का हो जाएगा, ओके, लाल रंग का हो जाएगा। और जब आप इसे और ज़्यादा गर्म कर दोगे तो फाइनली ये नीले रंग का हो जाएगा, ओके। फिर ये किस कलर का हो जाएगा, नीले रंग का हो जाएगा। क्यों? देखो भाई, अभी मैंने आपको बताया lambda is inversely proportional to T, okay. मतलब अगर आप तापमान बढ़ाते जाएँगे तो वेवलेंथ तरंग दैर्ध्य घटती जाएगी, ओके। और तरंग दैर्ध्य का क्रम क्या होता है, बैजानी हापी नाला, ओके, बैजानी हापी नाला, आपने पढ़ा होगा ये, बैगनी, जामुनी, नीला, हरा, पीला, नारंगी और लाल। मतलब लाल रंग की तरंग दैर्ध्य सबसे ज़्यादा होती है, तो जब कम तापमान होगा तो लाल रंग, और जब सबसे ज़्यादा तापमान होगा तो तरंग दैर्ध्य सबसे कम वाली, तो सबसे तंग कम तरंग दैर्ध्य किसकी होती है, बैगनी कलर की, तो इसलिए वो उसको नीला बोल रहे हैं ऑन जनरल। आपको कैसा कलर दिखाई देगा चम्मच का जब बहुत गर्म होगा तो नीला हो जाता है, ठीक है ना, इसलिए इसका ये कहलाता है भाई वीन का विस्थापन नियम, ठीक है ना। ये नियम कृष्णिका पे भी लगता है और कृष्णिका के लिए भी इसको डिफाइन कर देते हैं, और मैंने आपको वस्तु के लिए डिफाइन कर दिया कि किसी वस्तु के लिए, तो बिल्कुल नियम सही है, आप इसे याद करके जाइए। इस एग्जाम में नहीं बना है तो कोई बात नहीं, अगले एग्जाम के लिए कि जब किसी वस्तु का तापमान बढ़ाया जाता है तो वस्तु से उत्सर्जित ऊर्जा के अधिकतम मान के बाद और अधिक तापमान बढ़ाने पर तरंग दैर्ध्य घटती जाती है तथा दिए गए ताप पर तरंग दैर्ध्य का मान परम ताप के व्युत्क्रमानुपाती होता है, इसे वीन का नियम कहते हैं, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं मित्रों। अगला क्वेश्चन क्या है भाई? यस, वीन का नियम हो गया। अगला क्वेश्चन है विशिष्ट ऊष्माधारिता की परिभाषा एवं मात्रक बताइए। अपन को विशिष्ट ऊष्माधारिता की परिभाषा और मात्रक बताना है। देखिए यहाँ पे आपसे पूछा गया है विशिष्ट ऊष्मा के बारे में, ठीक, विशिष्ट ऊष्मा और ऊष्माधारिता, ठीक ना। तो एक चीज तो होती है देखिए ऊष्माधारिता, ऊष्माधारिता। क्या होती है ऊष्माधारिता? किसी दिए गए दिए गए एम द्रव्यमान की वस्तु का तापमान एक डिग्री सेंटीग्रेड से बढ़ाने के लिए, कितने से? एक डिग्री सेंटीग्रेड से बढ़ाने के लिए किसी दिए गए वस्तु के एक एम द्रव्यमान के तापमान को एक डिग्री सेंटीग्रेड से बढ़ाने के लिए जो ऊष्मा उसे देनी पड़ती है, मतलब एम द्रव्यमान की वस्तु जो होती है, जो ऊष्मा धारण करती है, जो उसका तापमान एक डिग्री सेंटीग्रेड से बढ़ा दे, उस ऊष्मा की वैल्यू को क्या बोलते हैं? ऊष्माधारिता। और इसकी वैल्यू होती है एम इंटू सी, ठीक है ना। ऊष्माधारिता को क्या बोलते हैं? M into C. Okay students, देखिए मैं यहाँ पर थोड़ा क्वेश्चन में विशिष्ट ऊष्माधारिता बोला है, मेरे को लग रहा है इस क्वेश्चन को चेंज करके विशिष्ट ऊष्मा करना चाहिए। विशिष्ट ऊष्मा धारिता कुछ नहीं होता है, या तो ऊष्माधारिता होता है या विशिष्ट ऊष्मा होता है। तो मैंने ऊपर आपको ऊष्माधारिता की कंडीशन बताई, परिभाषा की किसी दिए गए द्रव्यमान की वस्तु का तापमान है ना, या किसी पदार्थ एम द्रव्यमान का कोई पदार्थ है, उसका तापमान एक डिग्री सेंटीग्रेड से बढ़ाने के लिए जिस ऊष्मा की मात्रा होती है उसको हम बोलते हैं क्या? ऊष्माधारिता एम इंटू सी। ये देख लीजिए परिभाषा ऊष्माधारिता की। किसी पदार्थ, कोई भी द्रव्यमान है दिया गया है, जरूरी नहीं है कि इतना द्रव्यमान है, जो भी होगा, और जितना ज़्यादा पदार्थ का द्रव्यमान होगा उसकी ऊष्माधारिता उतनी ज़्यादा होगी। किसी पदार्थ का तापमान एक डिग्री सेंटीग्रेड कह लो या एक केल्विन से बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को उस पदार्थ की ऊष्माधारिता कहते हैं। इसका मात्रक है जूल पर केल्विन। इसका मात्रक जो होता है वो क्या होता है? जूल पर केल्विन। अब देखिए थोड़ा सा फर्क आ गया यहाँ पर विशिष्ट ऊष्मा में, जिसके आपको पूछा गया है। इसमें क्या है? इसमें बस आपको पदार्थ का एक ग्राम लेना है, ओके, एकांक द्रव्यमान लेना है आपको। तो किसी पदार्थ के एकांक द्रव्यमान के तापमान को एक डिग्री सेल्सियस या एक केल्विन से बढ़ाने के लिए उस पदार्थ की विशिष्ट ऊष्मा कहते हैं, आवश्यक ऊष्मा को उस पदार्थ की विशिष्ट ऊष्मा कहते हैं। किसी पदार्थ के एकांक द्रव्यमान के तापमान को एक डिग्री सेंटीग्रेड या एक केल्विन से बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा को उस पदार्थ की विशिष्ट ऊष्मा कहते हैं। तो विशिष्ट ऊष्मा को सी से प्रदर्शित करते हैं। सी बराबर ऊष्मा की मात्रा प्रति एकांक द्रव्यमान प्रति एकांक तापमान में परिवर्तन डेल्टा टी। तो ये होती है सी की वैल्यू, ओके। इसकी इकाई क्या होती है? इसकी इकाई होती है जूल, ओके, पर किलोग्राम पर केल्विन, ठीक है ना। तो किसी भी प्रति एकांक द्रव्यमान किसी भी वस्तु के, किसी भी पदार्थ के प्रति एकांक द्रव्यमान का तापमान एक डिग्री सेंटीग्रेड से परिवर्तित करने के लिए उस पदार्थ को जो ऊष्मा देनी पड़ती है उसको हम क्या बोलते हैं, उसकी विशिष्ट ऊष्मा। तो यहाँ पर विशिष्ट ऊष्मा धारिता नहीं होना चाहिए, यहाँ पर क्वेश्चन में विशिष्ट ऊष्मा होनी चाहिए। ओके, तो करेक्ट आंसर इसका यही होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल। वीन का विस्थापन नियम हो गया। अगला सवाल है कि स्पष्ट कीजिए कि क्यों अधिक परावर्तकता वाले पिंड अल्प उत्सर्जक होते हैं। तो चलिए इस क्वेश्चन को अब हम थोड़ा सा साइड में ले आए हैं और इसको समझते हैं। ये क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है मेरी नज़र में, क्योंकि इस क्वेश्चन ने आपको घुमाया है। कह रहा है कि स्पष्ट कीजिए कि क्यों अधिक परावर्तकता, ठीक ना। मतलब सीधी बात है कि परावर्तन क्षमता क्या है, बहुत शानदार है किसी की परावर्तन क्षमता जो है अधिक है। परावर्तन क्षमता क्या है, अधिक है। अगर परावर्तन क्षमता अधिक है इसका मतलब अवशोषण क्षमता कम है। अवशोषण क्षमता क्या है, कम है। मैंने बताया था आपको क्लास में कि परावर्तन क्षमता अधिक है मतलब अवशोषण क्षमता क्या है, कम। और जिसकी अवशोषण क्षमता कम होगी, जो कम अवशोषित करेगा वो कम उत्सर्जित भी करेगा। अच्छे अवशोषक अच्छे उत्सर्जक होते हैं और गंदे अवशोषक गंदे उत्सर्जक होते हैं। क्योंकि इसकी अवशोषण क्षमता अल्प है, अतः इसकी उत्सर्जक क्षमता भी जो होगी अल्प होगी। अतः इसकी उत्सर्जक क्षमता भी क्या होगी, अल्प होगी, कम होगी। बहुत अच्छा टेक्निकल क्वेश्चन दिया है। तो क्या हो गया यहां पर उत्तर देखा जाए, यदि किसी वस्तु की परावर्तन क्षमता अधिक है तो ऐसी वस्तु की अवशोषण क्षमता कम होगी, और अगर अवशोषण क्षमता कम है तो ऐसी वस्तुएं अच्छी उत्सर्जक नहीं होती हैं, क्योंकि अच्छे अवशोषक ही अच्छे उत्सर्जक होते हैं और बुरे अवशोषक बुरे उत्सर्जक हुआ करते हैं। चलिए, तो ये भी हो गया सवाल। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। चलिए अगला सवाल क्या है, अगला सवाल है सरल लोलक का आवर्तकाल उसकी प्रभावी लंबाई गुरुत्वीय त्वरण जी पर निर्भर करता है। विमी विधि से आवर्तकाल टी के लिए सूत्र विस्थापित करो। बहुत ही सरल सवाल था। आपको विमी विधि से बताया था कि टी समानुपाते एल की पावर ए, टी समानुपाते किसमें डिपेंड कर रहा है, जी पर, तो जी की पावर बी, दो चीज़ पे डिपेंड कर रहा है। फिर इसके बाद विमी समीकरण बनाए थे और विमी समीकरण के बाद इसको हमने हल कर लिया था। तो ये सवाल आप लोग कर लीजिएगा और इसका सोल्यूशन डिटेल मेरे चैप्टर्स में दिया गया है, वहाँ पर आप लोग देख लीजिए, उसको देख करके सॉल्व कर लीजिए। ओके, चलिए देखिए अगला सवाल। कहा जा रहा है कि लंबाई का कोई एक ऐसा नया मात्रक, नया मात्रक चुना गया जिसके अनुसार निर्वात में प्रकाश की चाल एक इकाई है। कुछ नहीं लिखा तो एक इकाई है।
तो प्रकाश की चाल एक, यहाँ पे थोड़ा सा गड़बड़ी दी गई है, प्रकाश की चाल जो होना चाहिए यहाँ पे एक इकाई है और एक मात्रक प्रति सेकंड, प्रकाश की चाल होनी चाहिए एक मात्रक प्रति सेकंड। तो यहाँ पर क्वेश्चन जो है थोड़ा सा गड़बड़ हो गया, एक मात्रक प्रति सेकंड। लंबाई के नए मात्रक के पदों में सूर्य तथा पृथ्वी के बीच की दूरी कितनी होगी अगर प्रकाश इस दूरी को तय करने में आठ मिनट बीस सेकंड का समय लेता है। चलिए देखिए, तो हम जानते हैं हमें प्रकाश की चाल कितनी दी गई है, प्रकाश की चाल बराबर दी गई है एक मात्रक प्रति सेकंड। ये आप जानते होंगे दूरी का मात्रक क्या होता है हमारे पास, मीटर। मगर यहाँ पर दूरी का मात्रक उन्होंने कोई नया मात्रक दे दिया, उस मात्रक का नाम भी मात्रक है। मान लीजिए वो मात्रक का नाम आपका नाम है, जैसे आपका नाम मान लीजिए कमल है, तो एक कमल प्रति सेकंड, तो वो एक कमल कितना होगा, सोच रहे हो ना एक कमल कितना होगा, तो वो बताना है। तो देखिए एक मात्रक प्रति सेकंड आपकी प्रकाश की चाल दे दी। अब कह रहा है प्रकाश को आने में कितना समय लगता है, आठ मिनट बीस सेकंड। तो सबसे पहले सेकंड में बदल लो क्योंकि क्वेश्चन में सेकंड उपलब्ध है। आठ मिनट, तो एक मिनट में साठ सेकंड और बीस ऊपर के तो पाँच सौ हो गया, आठ छंग अड़तालीस, चार सौ अस्सी प्लस बीस बराबर पाँच सौ सेकंड। अब कह रहा है कि बताओ पृथ्वी की दूरी कितनी लगेगी, तो दूरी बराबर कितना होता है, चाल गुणे समय। दूरी बराबर होता है चाल गुणे समय। तो चाल क्या है अपने पास में, चाल का मात्रक क्या है नया वाला, प्रकाश की चाल का मात्रक क्या है, एक मात्रक प्रति सेकंड। तो ये आ गई प्रकाश की चाल का मात्रक एक मात्रक प्रति सेकंड। और कितना समय लगता है, 500 सेकंड। तो सेकंड से सेकंड कैंसिल हो गया, आंसर हो गया 500 मात्रक। तो इसका आंसर कितना होगा, 500 मात्रक होगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन दिया यहाँ पे, थोड़ा सा बस गलत हो गया। यहाँ पे इसको चाल का मात्रक जो है एक मात्रक प्रति सेकंड देना चाहिए, बस वहां पे मात्रक देना था और बाकी कोई दिक्कत नहीं क्वेश्चन में, ठीक है ना। चलिए अगला सवाल देखिए, कार्य ऊर्जा प्रमेय लिखिए और सिद्ध कीजिए। यस, तो कार्य ऊर्जा प्रमेय लिख करके सिद्ध करना है। चलिए तो कार्य ऊर्जा प्रमेय को अपन सिद्ध करेंगे, लिखेंगे भी। तो कार्य ऊर्जा प्रमेय क्या होती है कि किसी वस्तु पर किया गया कार्य उसकी गतिज ऊर्जा में परिवर्तन के बराबर होता है, ठीक है ना। किसी वस्तु पर किया गया कार्य उसकी गतिज ऊर्जा में परिवर्तन के बराबर हुआ करता है, यही होती है कार्य ऊर्जा प्रमेय। तो ये देखिए मित्रों, यहाँ पर मैंने आपके लिए इसको क्रॉप करके यहाँ पे एडजस्ट कर दिया है। कार्य ऊर्जा प्रमेय क्या होती है, कहता किसी पिंड के द्वारा लगाए हुए बल के द्वारा पिंड को विस्थापित करने में किया गया कार्य उसकी गतिज ऊर्जा में वृद्धि के बराबर होता है। ओके, मतलब आप क्या कहना चाहते हैं कि W is equal to K two minus K one, ये कहना चाहते हैं। मतलब किया गया कार्य बराबर गतिज ऊर्जा में वृद्धि कह लो या गतिज ऊर्जा में परिवर्तन कह लो, डेल्टा के भी कह सकते हो इसको, इसके बराबर होता है। अब आइए देखते हैं कैसे। मान लो कोई बॉडी you वेग से चल रही है और आपने इस पे बल लगाया और इसको एस दूरी तक खसकाया, तो और एस दूरी पर खसका करके इसका वेग कितना हो गया वी। तो पहले इसका वेग कितना था यू और फाइनली वेग कितना हो गया वी, और आपने इसको ऐसा करने में कुछ कार्य किया, ओके, कितना कार्य किया, बल गुणे विस्थापन, ये आपका कार्य था, ये आपके पास कार्य था। तो चलिए अपन को निकालना क्या है, विस्थापन तो अपन को पता है, अपन सबसे पहले त्वरण निकालते हैं। यहाँ पे हमें त्वरण काम का है, त्वरण के बाद हम कार्य निकालेंगे, क्योंकि त्वरण आ जाएगा तो बल आ जाएगा, बल से मिल जाएगा तो हमारे पास क्या आ जाएगा, कार्य आ जाएगा। तो चलिए त्वरण निकालते हैं। तो देखिए आप जानते हैं कि वी स्क्वायर इक्वल टू होता है U square plus two S. तो यहाँ पे v square minus U square upon two S equal to कितना आ जाएगा ए। ये तो आ गया अपने पास त्वरण। अब अपन को कार्य निकालना है, किया गया कार्य W is equal to होता है, कार्य बराबर होता है कितना, बल गुणे विस्थापन। तो बल मतलब द्रव्यमान, बल मतलब m into A, F into S होता है ना कार्य, F इंटू एस। तो F कितना होता है m into A into S, क्योंकि विस्थापन S है अपना, तो m यहाँ पे m रहेगा, A कितना रहेगा v square minus U square upon two S और इंटू कितना हो गया S। तो S से S कैंसिल कर दीजिए और वन अपॉन टू बाहर ले लीजिए, m बाहर ले लीजिए, v square minus U square, इसको थोड़ा सा खूबसूरत बना के लिख दीजिए। तो m v square minus M U square, देखिए जी half M U square, question बिल्कुल दिख रहा है, ये क्या है, ये है अंतिम गतिज ऊर्जा के टू और ये है प्रारंभिक गतिज ऊर्जा K one, this is equal to K two minus K one. तो किया गया कार्य किसका आ रहा है इक्वल अंतिम गतिज ऊर्जा माइनस प्रारंभिक गतिज ऊर्जा, यही है हमारा कार्य ऊर्जा प्रमेय। ठीक है दोस्तों, तो ये हमारा कार्य ऊर्जा प्रमेय आ गया। अगला क्वेश्चन देखिए, ओके अगला क्वेश्चन तो बहुत सरल दिया है। अगर किसी पिंड पर बल लगा करके, लो भाई इसको क्रॉप कर लेते हैं तो मजा आएगा करने में। अगर किसी पिंड पर बल लगा करके इसको जेड अक्ष के अंदर इतना घसीट दिया जाता है तो बताइए बल द्वारा किया गया कार्य। कितना प्यारा क्वेश्चन आया है, एकदम लॉलीपॉप क्वेश्चन है ये तो, बिल्कुल हर किसी से बनना चाहिए। चलो भाई साहब, क्या क्वेश्चन दिया गया आपके पास, बल दिया गया, बल कितना दिया है minus I cap plus two J cap plus three K cap, और विस्थापन कितना दिया है जेड अक्ष के अंदर चार मीटर। तो विस्थापन को एस बोलते हैं और एस एक्स में कुछ नहीं दिया मतलब जीरो आई कैप, वाई में कुछ नहीं दिया मतलब जीरो जे कैप, और जेड में चार मीटर दिया है मतलब चार के कैप। अब कह रहा कार्य कितना होगा, तो बिल्कुल एकदम फुल टूल, एकदम क्वेश्चन रसमलाई क्वेश्चन है, इजी वाला। तो F dot S, S F dot S.
ओके, सो एफ की वैल्यू कितनी पुट कर दो, minus I cap plus two J cap plus three K cap, और एस की वैल्यू कितनी पुट कर दो, zero I cap plus zero J cap plus four K cap. तो डॉट प्रोडक्ट तो आप जानते हो ना, एक साथ हो जाते हैं एक जैसे, तो आई कैप जीरो के साथ भिड़ेगा जीरो हो गया, दो भी जीरो के साथ भिड़ेगा जीरो हो गया, थ्री इंटू फोर कितना हो गया ट्वेल्व, तो आंसर कितना होगा ट्वेल्व। और वर्क को किसमें नापते हैं भाई साहब, जूल में, तो आंसर क्योंकि ऊपर न्यूटन है और नीचे मीटर है, तो न्यूटन इंटू मीटर कितना हो गया जूल, तो करेक्ट आंसर हो गया इसका बारह जूल, ट्वेल्व जूल हो गया भाई साहब आंसर। आगे देखते हैं लोटनी गति किसे कहते हैं। लोटनी गति के लिए गतिज ऊर्जा का सूत्र स्थापित कीजिए। चलिए ओके, तो देखिए यहाँ पे हम बात कर रहे थे लोटनी गति किसे कहते हैं, लोटनी गति की गतिज ऊर्जा के लिए सूत्र स्थापित कीजिए। तो सबसे पहले लोटनी गति क्या होती है भाई, लोटना मतलब क्या होता है, सिंपल भाषा में लुढ़कना। ओके, आपने सुना होगा ना लुढ़क रहा है कोई, तो भैया लुढ़कने में क्या होता है, दो प्रकार की गति होती है। जो इंसान लुढ़कता है वो दो प्रकार की गति करता है, एक तो वो खुद में घूमता भी है और वहीं वहीं पर नहीं घूमता है, आगे चलता जाता है, लुढ़कता है। जैसे ड्रम को आप लुढ़काते हो ना, तो ड्रम वहीं वहीं पर नहीं लुढ़कता है, सिलेंडर गैस का वो आगे भी चलता जाता है, तो वो लोट रहा होता है, मतलब एक तरीके से उसकी गति लोटनी गति। तो यहाँ पर दो प्रकार की गति होती है, लोटनी गति इक्वल टू होती घूर्णन गति प्लस रेखी गति, ठीक है ना। तो ऐसी गति जो घूर्णी गति के साथ साथ रेखी गति, उसको हम क्या बोलते हैं, लोटनी गति। अब इसमें पूछा गया है लोटनी गति की गतिज ऊर्जा, तो इसमें दो प्रकार की गतिज ऊर्जा होगी, एक घूर्णन गतिज ऊर्जा और एक इसकी रेखीय गतिज ऊर्जा। ओके, तो घूर्णन गतिज ऊर्जा क्या होती है, हम लोग सबने पढ़ रखा, हाफ आई ओमेगा स्क्वायर। और रेखीय गतिज ऊर्जा क्या होती है भाई, हाफ एम वी स्क्वायर। तो ये हो गया अपना डेरिवेशन कंप्लीट, लोटनी गति की कंप्लीट गतिज ऊर्जा, जिसमें रेखीय ऊर्जा भी होगी और घूर्णी ऊर्जा भी होगी। चलो भाई ये भी हो गया। अगला क्वेश्चन मुझे थोड़ा सा गड़बड़ लग रहा है। ऑटोमोबाइल का कोणीय वेग 16 सेकंड में 1200 रेडियन प्रति मिनट से बढ़कर 1320 चक्कर प्रति मिनट, मुझे ये भी चक्कर लग रहा है। ओके, 1200 चक्कर प्रति मिनट से तो कोणीय त्वरण ज्ञात करो। देखो ये थोड़ा सा मिस्टेक लग रही है मेरे को यहाँ पे, क्योंकि रेडियन नहीं होना चाहिए, वहाँ पे चक्कर होना चाहिए, तो बिल्कुल सही बैठ रहा है। आओ जी इस क्वेश्चन को करते हैं। क्या कह रहा है क्वेश्चन, ऑटोमोबाइल इंजन का कोणीय वेग जो है वो 16 सेकंड में 1200 रेडियन प्रति मिनट। तो देखो जी सबसे पहले क्या है, अपन जानते हैं कोणीय त्वरण, अल्फा का फॉर्मूला होता है delta omega upon delta T, बोले तो omega two minus omega one upon T two minus T one, बोले तो डेल्टा टी। तो यहाँ पे ओमेगा टू कितना है, ओमेगा टू मतलब अंतिम कोणीय वेग तीन, तीन हजार एक सौ बीस चक्कर को किसमें बदलते हैं हम लोग, टू पाई में बदल दो तो वो बदल जाता अपने पास रेडियन में। तो इधर पे कितना हो गया तीन हजार एक सौ बीस इंटू टू पाई, और ये कितना था? 1200 चक्कर, यानी कि 1200 इंटू कितना? टू पाई अपॉन समय कितना दिया है भाई साहब? प्रति मिनट से बढ़कर इतना। अच्छा 16 सेकेंड है समय, मतलब इन सब कार्यवाही में कितना समय लगा है? नीचे 16 सेकेंड, तो ऊपर हो गया टू पाई, तीन टू पाई कॉमन ले लिया, तीन हज़ार एक सौ बीस माइनस बारह सौ बटे कितना? सोलह, तो दो से कट गया भाई साहब आठ, ठीक है ना, और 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 तीन हज़ार एक सौ बीस में से बारह सौ गए तो जीरो में से जीरो, इधर भी दो, और ग्यारह में से दो गए नौ, ये बन गया दो, दो में से एक गए उन्नीस सौ बीस अपॉन आठ पाई। तो इसका आंसर आ गया उन्नीस सौ बीस पाई अपॉन आठ रेडियन पर सेकेंड स्क्वायर। याद रखिएगा रेडियन पर सेकेंड स्क्वायर, जो इसकी इकाई होगी वो होगी रेडियन पर सेकेंड स्क्वायर। बहुत बढ़िया। चलो जी अगला सवाल, यंग गुणांक की परिभाषा लिखो। तो बहुत ही सिंपल सवाल है, यंग गुणांक की परिभाषा। तो यंग क्या होता है भाई साहब? अभिलंब प्रतिबल और अभिलंब विकृति, है ना, या अनुदैर्ध्य विकृति कह लो। अभिलंब प्रतिबल और अनुदैर्ध्य विकृति के अनुपात को क्या बोलते हैं? यंग प्रत्यास्था गुणांक कहते हैं। किसी तार के लिए यंग का सूत्र निर्मित करो। चलो बना देते हैं भाई अगला क्वेश्चन भी। यंग गुणांक कैसे बनेगा देख लो। हम्म आइए, यंग का गुणांक का परिभाषा को लिखिए एवं किसी तार के लिए यंग गुणांक का सूत्र निर्मित कीजिए। तो देखिए फार्मूला क्या होता है यंग प्रत्यास्था गुणांक का? यंग प्रत्यास्था गुणांक का फार्मूला होता है आ, क्या बोलते हैं उसको, लंबवत को बोलते हैं अभिलंब प्रतिबल। ये हिंदी और इंग्लिश में बड़ा कंफ्यूज हो जाता हूं मैं। अभिलंब प्रतिबल, you I mean to say normal stress upon longitudinal strain, और इसको हिंदी में बोलते हैं अनुदैर्ध्य विकृति, अनुदैर्ध्य विकृति। ओके, अभिलंब प्रतिबल और अनुदैर्ध्य विकृति का जो अनुपात होता है उसको हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं, यंग प्रत्यास्था गुणांक। ओके, अब अभिलंब प्रतिबल कैसे निकालोगे भाई साहब? ये कोई तार है, तार है, तार है, इसका जो प्रेशर पड़ेगा खुद पर कितना पड़ेगा, एम जी। ओके, अपॉन इसका क्षेत्रफल कितना है, सपोज इसका क्षेत्रफल मान लो ए, तो एम जी अपॉन ए, ठीक है। तो यहाँ पर अभिलंब प्रतिबल कितना पड़ेगा भाई साहब, इस पे अभिलंब प्रतिबल जो पड़ेगा वो पड़ेगा M G divided by A, या और यदि वृत्ति है तो आप इसका एरिया मान सकते हो पाई आर स्क्वायर. हम्म तो इसका आपने एरिया मान लिया पाई आर स्क्वायर. चलो पाई आर स्क्वायर भी रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ए रख दो। तो आपका ये हो गया इस पे अभिलंब प्रतिबल, बल बटे क्षेत्रफल। और अनुदैर्ध्य विकृति यदि आपने इसको खींचा है तो इस पे विकृति मान लो कितनी आ गई है, स्मॉल एल, और इसकी जो शुद्ध लंबाई थी वो कितनी थी, एल। तो यहाँ पे स्मॉल एल अपॉन कितना, एल। तो फॉर्मूला बन चुका है एम जी कैपिटल एल, ठीक है ना, इंटू ए स्मॉल एल। आप चाहें तो ए की जगह पाई आर स्क्वायर रख दें, M G capital L upon pi R square small L. ये है फॉर्मूला यंग प्रत्यास्था गुणांक का। और पूछा जाए परिभाषा तो अभिलंब प्रतिबल एवं अनुदैर्ध्य विकृति के अनुपात को हम क्या बोलते हैं, यंग प्रत्यास्था गुणांक, पाई आर स्क्वायर एल. चलिए ये भी हो गया। अब इसके बाद है सांतत्य समीकरण लिख करके सिद्ध कीजिए। तो क्या होता है भाई सांतत्य समीकरण? सांतत्य समीकरण हुआ करता है अविरतता का समीकरण, कोई सांतत्य समीकरण बोलते हैं जिसको बोलते हैं A one V one equal to A two V two. तो आइए इसको भी ले चलते हैं साइड में और इसको आपको मैं प्रूफ करके बता देता हूं सांतत्य का समीकरण। देखिए दोस्तों, तो सांतत्य का समीकरण हमें सिद्ध करना है A one V one equal to A two V two, या इसी को हम लोग बोलते हैं ए इंटू we बराबर नियतांक, ए इंटू we बराबर नियतांक। तो ये कहाँ से सिद्ध होता है? ये थ्योरी से सिद्ध होता है कि किसी कोई आपके पास अगर नली है, कोई आपके पास एक असमान अनु, अनु, अनु क्या बोलते हैं हिंदी में भाई, अनुप्रस्थ, असमान अनुप्रस्थ परिच्छेद वाली कोई नली है। अब इसका हिंदी मीनिंग समझ लो, हिंदी इंग्लिश से भी टफ है भाई लोगों। तो देखिए कोई आपके पास नली है जिसका ये क्षेत्रफल देखो भाई साहब, यहाँ तरफ मोटी है और यहाँ तरफ छोटी है, है ना, मतलब इस तरफ क्षेत्रफल ज़्यादा है, इस तरफ क्षेत्रफल कम है। ये इसका परि, इसका पार्ट ए मान लो, ये इसका पार्ट बी मान लो। तो ये रूल कहता है, ये लॉ कहता है कि अगर कोई आपके पास असमान अनुप्रस्थ परिच्छेद वाली नली ए बी है और इसमें कोई असंपीड़ित द्रव, असंपीड़ित मतलब जो अपने आप में संपीड़ित ना हो जाए, द्रव चला था एक लीटर और सिकुड़ करके जीरो पॉइंट आठ सौ एम एल बन जाए, ऐसा कोई द्रव नहीं होना चाहिए जो अपने आप में सिकुड़ जाए। अगर कोई इसके अंदर असंपीड़ित द्रव धारा रेखी प्रवाह से प्रवाहित हो रहा है तो रूल होता है कि द्रव प्रवाह की दर जो होती है वो कांस्टेंट होती है। ओके, द्रव प्रवाह की दर, द्रव प्रवाह की दर जो होती है वो क्या होती है, नियत होती है। इसी को बोलते हैं अविरतता का सिद्धांत, इसी को बोलते हैं अविरतता का सिद्धांत। तो द्रव प्रवाह की दर नियत होती है।
मतलब कि यहाँ पर जितना द्रव्यमान प्रति इकाई सेकंड निकलेगा, यहाँ पर भी द्रव्यमान प्रति इकाई सेकंड निकलेगा। मतलब m1 m upon T जो होगा वो हर जगह जो रहेगा वो नियत रहेगा। M अपॉन टी जो रहेगा वो क्या रहेगा? नियत रहेगा। मतलब अगर m बढ़ेगा, ठीक है ना, तो m बढ़ेगा, m और t का जो रेशियो आएगा, ऐसे मैं नहीं समझा पाऊँगा आपको, m बढ़ेगा तो t बढ़ जाएगा, नहीं, प्रति एकांक सेकंड में दोनों तरफ से बराबर द्रव्यमान निकलेगा। जितना पानी एक सेकंड में प्रति सेकंड में यहाँ से निकलेगा, उतना पानी एक सेकंड में यहाँ से निकलेगा। मतलब यही कहलाता है द्रव प्रवाह की दर नली के हर बिंदु से समान होती है, मतलब प्रति सेकंड में उतना ही पानी निकलेगा। अब कैसे निकलेगा? अगर मान लो यहाँ का क्षेत्रफल ज़्यादा है तो निकलने वाले पानी का वेग कम हो जाएगा, और अगर यहाँ पर क्षेत्रफल कम है तो निकलने वाले पानी का वेग क्या हो जाएगा? ज़्यादा। मतलब सारा कमाल किसका? वेग का है, ठीक है ना। अगर क्षेत्रफल ज़्यादा है तो पानी कम वेग से निकलेगा, और क्षेत्रफल कम है तो ज़्यादा वेग से निकलेगा, मगर पानी उतना ही निकलेगा प्रति एकांक सेकंड में। इसको बोलते हैं अपन m upon T equal to नियत, ठीक है ना। तो m अपॉन टी जो होगा हर पार्ट से, तो इसको मैं लिख सकता हूँ m अपॉन टी भाग ए से equal to m upon T भाग बी से। अब इसको समझ लो मेरी भाषा में आप, फिर तो मैं आपको किताबी भाषा बताई दूँगा। द्रव्यमान बराबर क्या होता है? घनत्व गुणे आयतन, ओके। तो द्रव्यमान बराबर घनत्व, अब घनत्व तो भाई साहब इसका मान लो डी है तरल का, और आयतन कितना होता है वी, इसका वी वन मान लो आयतन यहाँ का, और समय कितना है टी, और यहाँ का द्रव्यमान कितना होगा भाई साहब, घनत्व तो कितना डी ही होगा, आयतन कितना मान लो उधर वाले का वी टू, और टाइम कितना ले लो इधर पे टी ले लो, ठीक है ना। चलिए अब देखिए इसको थोड़ा सा सॉल्व कर देता हूँ मैं, इसको थोड़ी सी मेरे को ज़रूरत पड़ेगी तो मैं क्रॉप कर देता हूँ यहाँ से, आगे हल करता हूँ फिर। चलो भाई ये आगे यहाँ पे इसको हम ले गए इधर। चलिए अब इसको हल करता हूँ मैं तो आपको और बेहतर समझ में आएगा। अभी तक आपने क्या देखा है, d into V one upon T और d into V two upon T. V one क्या है भाई साहब, वी वन जो है इधर वाले क्षेत्र का आयतन है, इधर वाले का वी वन, ठीक है ना। तो इसका वी वन है ये, ठीक है ना। तो मान लीजिए कि टी वन समय में विस्थापन इतना हुआ होगा, ठीक है ना। तो मैं इसको लिखता हूँ, डी से डी पहले काट दो, आपको काटना है तो। चलिए वी वन आयतन, आयतन आप जानते हैं, आयतन बराबर होता है कितना, आयतन बराबर होता है पाई आर स्क्वायर एच, मतलब क्षेत्रफल गुणे छोटी सी लंबाई कह लो, एच की जगह डेल्टा एल, यहाँ तक जो भी है इसको डेल्टा एल कह लो। ओके, तो वी की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, वी की जगह मैं लिख सकता हूँ ए इंटू यहाँ पर छोटी सी लंबाई मान लीजिए कितनी ले लीजिए, डेल्टा एक्स या एल वन ले लीजिए, जो एकांक सेकंड में वो ट्रेवल कर रहा है, अपॉन में कितना है टी इक्वल टू, यहाँ पर देखिए आयतन कम हो गया है, छोटा सा जो इसका वॉल्यूम है कम हो गया है। ओके, तो क्या लिखूंगा मैं इसका, इसका हो जाएगा नया वाला एरिया, यहाँ पर एरिया ए वन है, लिखना भूल गया था सॉरी मैं, ए वन, क्षेत्रफल कितना है इसका ए वन, इसका क्षेत्रफल कितना है ए टू, तो क्षेत्रफल कितना है ए टू। अब यकीनन है कि पानी जो होगा ए टू कम है अगर, तो यहाँ पे जो लंबाई बनेगी वो ज़्यादा बनेगी, तो इसको आप लिख सकते हो एल टू अपॉन कितना टी, दोनों में है। तो ये देखिए एल वन अपॉन टी क्या बन गया भैया, पहली स्थिति का यहाँ वाला वेग we one और यहाँ वाला वेग कितना है V two. So A one V one equals to A two V two. यही है अविरतता का सिद्धांत कि ए इंटू we जो होगा वो क्या होगा, नियत होगा। मजे की बात देखो, A inversely proportional to V, ठीक है ना, या V is inversely proportional to A. याद रखना यहाँ पे वी वेग है भाई साहब, वी को स्मॉल बना लो इसलिए गड़बड़ ना हो जाए। वी यहाँ पे क्या है, वेग है, तो A one V one equal to A two V two, यहाँ पे वी वेग है। ओके, तो V is inversely proportional to V. अगर क्षेत्रफल कमेगा तो वेग क्या होगा, बढ़ेगा। मतलब अगर ये नली सक्रिय हो जाएगी तो पानी बहुत तेजी से रश करेगा, बाहर निकलेगा, और अगर नली मोटी हो जाएगी, क्षेत्रफल बड़ा हो जाएगा, तो पानी का वेग क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। अब आ जाओ किताबी भाषा में मैं आपको समझा दूं। माना कोई द्रव एक समान सॉरी असमान परिच्छेद वाली नली ए बी से धारा रेखी प्रवाह से प्रवाहित हो रहा है, तो द्रव का घनत्व डी है, ए सिरे पर नली के अनुप्रस्थ का परिच्छेद क्षेत्रफल ए वन है, द्रव का प्रवाह वेग we one है और सिरे बी पर नली का परिच्छेद क्षेत्रफल ए टू है, प्रवाह we to है, तो ए सिरे से बहने वाला द्रव एक सेकंड में we one दूरी तय करेगा। बिल्कुल सही बात है, एक सेकंड में कितनी दूरी तय करेगा, we one. क्यों, क्यों तय करेगा we one? देखो भाई साहब, क्योंकि आप जानते हो we one बराबर होता है एल वन अपॉन कितना, टी वन, और टी वन क्या कर दिया है एक सेकंड में, तो एल वन इक्वल टू कितना हो गया we one, ठीक है ना, मतलब जितना उसका वेग है उतनी दूरी तय करेगा। तो एक सेकंड में कितनी दूरी तय करेगा, we one. सिरे ए में प्रति सेकंड प्रवेश करने वाले द्रव का आयतन, प्रति सेकंड प्रवेश करने वाले द्रव का आयतन, तो मैंने अभी आपको बताया था ना, प्रति सेकंड प्रवेश करने वाले द्रव का आयतन, आयतन बराबर कितना होता है, क्षेत्रफल गुणे लंबाई। और आपने देख लिया क्षेत्रफल यहाँ पे कितना है ए वन, और लंबाई कितनी निकल गई प्रति सेकंड के लिए we one. तो जो आने वाला द्रव कितना है वो है ए वन we one, ठीक है ना, और द्रव्यमान कितना हो जाएगा, आयतन गुणे घनत्व, मतलब कि D, A one V one D. इसी तरीके से निकलने वाला द्रव्यमान कितना होगा? A two V two D. अब ये क्या कहता है? अविरतता का सिद्धांत क्या कहता है? अविरतता का सिद्धांत कहता है कि द्रव प्रवाह की दर कांस्टेंट होती है, यानी एम अपॉन टी जो होता है वो क्या होता है? नियत होता है। और यही होता है एम अपॉन टी का मतलब क्या होता है? A into V into D बराबर क्या होगा? नियत होगा। अर्थात A one V one D बराबर A two V two D, D से डी कैंसिल कर दीजिए तो ए वन वी वन बराबर ए टू वी टू मतलब ए इंटू वी बराबर नियत हो गया। ये कहलाता है द्रव की अविरतता का सिद्धांत कि जितना पानी प्रति सेकंड जाएगा उतना ही पानी प्रति सेकंड बाहर निकलेगा, चाहे कोई भी पार्ट हो। ओके, चलिए सिद्ध कीजिए क्वेश्चन नंबर 17, सिद्ध करिए कि एक विमीय अप्रत्यास्थ संघट्ट में गतिज ऊर्जा की हानि होती है, ऊर्जा हानि के लिए सूत्र स्थापित कीजिए। भाई साहब काफी बड़ा सवाल है, मेहनत लगेगी इसको समझाने के लिए, और ये सवाल उन्हीं बच्चों से बना होगा जो घर से इसकी तैयारी करके गए होंगे, नहीं तो भाई साहब सब वापस लौट आए होंगे। इतना इजी सवाल नहीं था ये, मतलब है तो इजी मगर थोड़ी सी आपको इसमें कैलकुलेशन ज़्यादा परेशान करेगी। तो आइए देखते हैं इसका सोल्यूशन। ओके मित्रों, तो देखिए यहाँ पर इस व्यंजक के माध्यम से मैं आपको समझाता हूँ कि मामला क्या है। देखिए तो यहाँ पर ये क्वेश्चन जो दिया गया है कि सिद्ध कीजिए कि एक विमीय अप्रत्यास्थ संघट्ट में जो होती है ऊर्जा की पूर्ण रूप से हानि हुआ करती है, ये चीज़ आपको समझानी है। ये वो क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में आया है। थोड़ा सा मैं फॉन्ट बड़े कर लूँ भाई साहब, बहुत ही छोटे चल रहे हैं, अब ठीक है। देखिए सिद्ध कीजिए कि एक विमीय पूर्ण अप्रत्यास्थ संघट्ट में ऊर्जा की हानि होती है, ऊर्जा हानि का व्यंजक भी। भैया एक विमीय पूर्ण अप्रत्यास्थ संघट्ट जानते हो क्या होता है? जिसमें बॉडी जाने के बाद चिपक जाती है, मतलब कि ऐसा समझ लो कि स्कूटर जा करके किसी पीछे से खुले हुए ठेले में जाके भिड़ जाए, कोई कोई खुला हुआ टैंकर जा रहा था और उस पीछे से स्कूटर आई और जा करके इसी में घुस गई, तो फिर घुसक जाएगी तो चिपक जाएगी, तो इसको बोलते हैं एक विमीय अप्रत्यास्थ संघट्ट। तो क्या होगा, पहले देखो अलग ये स्कूटर है, द्रव्यमान एम वन वेग वी वन, द्रव्यमान एम टू वेग वी टू, और दोनों जाकर के चिपक गए, तो ए और बी दोनों चिपक गए और एक निश्चित वेग वी से गति करने लग गए। तो अब इस सिस्टम का द्रव्यमान कितना है, इस सिस्टम का द्रव्यमान है M one plus M two, और ये सिस्टम जुड़ करके किस वेग से गति कर रहा है, वी वेग से गति कर रहा है। अब क्योंकि ये पूर्ण प्रत्यास्थ, एक विमीय अप्रत्यास्थ संघट्ट है, ठीक ना, तो क्वेश्चन में क्या था, अप्रत्यास्थ था ना, एक सेकंड जी, हम्म बिल्कुल, एक विमीय अप्रत्यास्थ है। तो देखो जी अप्रत्यास्थ संघट्ट में क्या होगा आगे, तो सबसे पहले हम संवेग संरक्षण का नियम लगाते हैं, तो ये तो ऊपर की बात हो चुकी है। देखिए संवेग पूर्व का संवेग बराबर पश्चात का संवेग, तो M one U one M two U two बराबर M one plus M two V two, तो ये आ गया आपका फाइनल वेग, ठीक है ना। अब देखिए फाइनल वेग आ चुका है, ठीक है ना, यहाँ से। अब देखिए अगर दो चीज़ें यहाँ पे, अगर बॉडी बी स्थिर है, और एक तो चीज़ है कि बॉडी बी स्थिर नहीं है, और दूसरी चीज़ है कि बॉडी बी स्थिर है। यहाँ पे क्या कहा गया है कि बॉडी बी स्थिर है, हम्म ऐसा तो कुछ नहीं कहा गया है कि बॉडी बी स्थिर है यहाँ पे, बट यहाँ पे कंडीशन ले ली गई है कि यदि पिंड बी स्थिर है, प्रारंभ में स्थिर है, ठीक है ना, तो यदि पिंड बी जो है, ये वाला जो पिंड बी है, यदि वो प्रारंभ में क्या है, स्थिर है, मतलब ये रुका हुआ था, स्टेशनरी था, रुका हुआ था, मतलब ट्रक खड़ा हुआ था और स्कूटर आके इसके अंदर घुस गई। तो यदि पिंड बी स्थिर है तो U2 का मान क्या कर दो, जीरो रख दो, और U2 का मान जीरो रख दोगे यहाँ पे, तो जैसे ही U2 का मान जीरो रखोगे तो U2 का मान जीरो रखिए, देखिए कितना आ रहा है, M one U one upon में M one plus M two. तो भैया जो वी आ, वी आ गया है वो कितना आ गया है आपके पास, आ गया है V equals to, V equals to M one upon M one plus M two into U one, ये आ गया। अब आप कहेंगे सर अगर बॉडी स्थिर नहीं है तो नो प्रॉब्लम बच्चों, बॉडी स्थिर नहीं है तो आप यही वाला वेग इस्तेमाल करो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो बॉडी यदि स्थिर नहीं है तो आप ये वाला वेग इस्तेमाल कीजिए, ये वाला, ठीक है ना। अब चलिए निकालते हैं गतिज ऊर्जा में परिवर्तन कितना हुआ है। गतिज ऊर्जा देखिए तो दो प्रकार की गतिज ऊर्जा हमारे पास है इस सेगमेंट में। हमारे काम की चीज़ क्या है, हमारे काम की चीज़ ये है, ठीक है ना। हम इसको लिए लेते हैं क्योंकि जो हमको डेरिवेशन करना है ये थोड़ा सा इससे मेरे को अलग समझ में आ रहा है। चलिए चलिए गतिज ऊर्जा की हानि के लिए सूत्र स्थापित करना है, तो ये आ गई हमारी गतिज ऊर्जा, ठीक है ना, ये फाइनली वेग है। अब चलिए निकालते हैं, देखिए क्या था भाई साहब क्वेश्चन में आपको एक्सप्लेन कर दूं, क्वेश्चन तो एक्सप्लेन कर चुका हूं, इसको थोड़ा सा हमको थोड़ा सा बड़ा कर दूं फिर तो समझ में आना शुरू हो। देखो हुआ क्या क्या है, यहाँ से समझो। देखो हुआ यह है कि तुम्हारे पास एक एम वन द्रव्यमान की बॉडी थी, स्कूटर बेचारी यू वन से चल रही थी, दूसरा था एम टू जो कि यू टू से चल रहा था, दोनों भूम भड़ाम हो गए और बाद में क्या हो गया, एम वन एम टू दोनों चिपक गए। एम वन स्कूटर है, एम टू ट्रक है, दोनों चिपक गए और एक भी वेग से चलने लग गए। आपको कह रहा गतिज ऊर्जा में हानि के लिए वो स्थापित करना है, सूत्र स्थापित करना है। तो देखो पहले इस निकाय की गतिज ऊर्जा निकालो, तो यहाँ की निकाय की गतिज ऊर्जा क्या होगी भाई साहब, half M one U one square plus half M two U two square, ये हो गई। और यहाँ की गतिज ऊर्जा के टू कितनी हो जाएगी, हाफ, द्रव्यमान कितना है M one plus M two और वेग कितना निकला है वी, वी का स्क्वायर। ये देखो वी बैठा हुआ है, ये पुट कर दो यहाँ पे, तो नई वाली गतिज ऊर्जा के टू बराबर half M one plus M two into M one U one plus M two U two divided by M one plus M two का पूरे का होल स्क्वायर है मित्रों। तो कैसे सॉल्व होगा, K two equals to one upon two, देखो दो पावर हैं इसकी तो ब्रेक कर दो, M one plus M two, ठीक है बहुत बढ़िया, M one U one plus M two U two का स्क्वायर, बहुत शानदार, और नीचे M one plus M two का भी होल स्क्वायर, ए से ए कट गया, तो क्या बच गया अपने पास, मतलब नई वाली ऊर्जा के टू बराबर हो गई one upon two M one U one plus M two U two का ऊपर हो गया होल स्क्वायर अपॉन नीचे कितना आ गया M one plus M two, ठीक है ना। अब चलिए, ये तो आ गई हमारी गतिज ऊर्जा प्रारंभिक और अंतिम। अब हमें क्या है, ऊर्जा हानि मतलब गतिज ऊर्जा में परिवर्तन। चलो गतिज ऊर्जा में परिवर्तन निकालता हूँ, डेल्टा के मतलब के वन माइनस के टू। तो पहली गतिज ऊर्जा कितनी है, ध्यान से देखो, पहली गतिज ऊर्जा है one upon two M one U one square plus one upon two M one U two square, ये है पहली गतिज ऊर्जा। ओके, प्रारंभिक गतिज ऊर्जा ये निकली है, और अंतिम गतिज ऊर्जा क्या निकली है, ध्यान से देखो, के टू क्या निकली है, माइनस करके वन अपॉन टू और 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 M one U one plus M two U two का whole square, M one U one plus M two U two का whole square divided by M one plus M two. चलो ये हो चुकी प्रारंभिक और अंतिम गतिज ऊर्जा। अब चलो इसको हल कर दें अपन जी भाई साहब। तो पहले तो पूरे से वन अपॉन टू कॉमन ले लो, पूरे से ये भी कॉमन आ गया, ये भी आ गया, ये भी आ गया, वन अपॉन टू बाहर भाग गया। और अब अपने पास क्या बचा देखो, M one U one square plus M two U two square, ये नीचे वाला ऊपर चला जाएगा, एलसीएम ले लेंगे इसका, तो M one plus M two, बहुत जोरदार, minus M one U one square plus M two U two square का होल स्क्वायर है, सॉरी ये लो जी। और नीचे कौन बैठा है, नीचे बैठा है एलसीएम में M one plus M two. चलिए जी वन अपॉन टू फोड़ दो इसको, एम वन का मल्टीप्लाई करोगे तो कितना हो जाएगा, M one square U one square, और फिर हो जाएगा कितना, M one M two U two square, हम्म फिर ठीक है ना। और फिर इसके बाद कितना हो जाएगा, फिर एम वन एम टू के साथ भिड़ेगा तो M one M two U one square, फिर M two square U two square, और इसको ओपन कर दो तो A minus A plus B का होल स्क्वायर ऊपर से माइनस, तो M one square U one square minus M two square U two square minus two M one M two U one U two, बहुत शानदार। अपॉन में कितना आएगा, M one plus M two. देखो M one square U one square से M one square U one square, M two square U two square से M two square U two square, बच क्या गया, बच गया वन अपॉन टू। ऊपर देखो, ऊपर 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 U one square U two square काट तो दिया, ये भी तो कटे ना ना एम, हाँ तो बच क्या गया देखो आप ध्यान से, M one M two U one square और M one M two U two square और minus two M one M two U two. तो अगर आप यहाँ से M one M two common ले लो तो ध्यान से देखो क्या बच रहा है, U one square plus U two square minus U one U two, बोले तो U one minus U two का होल स्क्वायर, और नीचे कितना बच रहा है M one plus M two. ये मैं एक्सप्रेशन अगली वाली स्लाइड में लिख रहा हूं क्योंकि बहुत गंभीर बात होने वाली है। देखो मामला बहुत गंभीर है।
देखो जी, आ गए हम, इसको बात को करेंगे आगे। ओए खिंच जा। हम्म, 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 क्यों हो गया भैया, पेन कहाँ चला गया? कोई नाराजगी? लो, ओके। तो ये भैया हमने यहाँ पे लिख दिया है। मजे की बात देखो भाई, वन अपॉइंट टू तो है जिंदाबाद, बहुत बढ़िया। क्या बच गया था देखो यहाँ पे one upon two M one M two, बहुत शानदार, U one minus U two का होल स्क्वायर और साथ में क्या है एम वन एम टू, ये आ गया है हमारे पास। ये क्या चल रहा था लेफ्ट में, यहाँ चल रहा था के वन माइनस के टू। आप देखो ये भी क्या है धनात्मक, ये सारे के सारे द्रव्यमान क्या है, ये भी है धनात्मक और ये भी क्या है धनात्मक, मतलब ऑल पॉजिटिव, यानी के वन माइनस के टू का मान क्या है जीरो से बड़ा, इसका मतलब के one greater than K two, मतलब प्रारंभिक गतिज ऊर्जा ज़्यादा थी, अंतिम गतिज ऊर्जा कम है, मतलब दोस्तों टक्कर के बाद ऊर्जा की कमी हो जाएगी, टक्कर में ऊर्जा का क्षय हो जाएगा, मतलब ऊर्जा का लॉस होगा। अब आप बोलोगे ये ऊर्जा कहाँ गई, तो जब टकराए तो भुम भड़ाम धुम धड़ाम और क्या निकली, ऊर्जा चिंगारी, हो सकता आग लग गई हो। तो इसलिए यहाँ पर इसलिए अप्रत्यास्थ संघट्ट में होने वाली ऊर्जा के मान में क्या होती है, हानि होती है। तो मैंने इस तरीके से नहीं करवाया क्योंकि इन लोगों ने क्या कर दिया, इन लोगों ने बीचों बीच में एक खेल खेल दिया, इन्होंने you to का मान जीरो ले लिया, वो भी बिना किसी सूचना के। तो मैं you to का मान जीरो क्यों ले लूँ भाई, उसने बोला थोड़ा ना था कि दूसरी वाली बॉडी विरामावस्था में थी, हमारी तो कोई बॉडी विरामावस्था में नहीं थी, फिर हम काय को माने आपकी बात। चलिए अगला अथवा है मैग्नस प्रभाव लिखिए और स्टोक का नियम लिखिए। तो स्टोक का नियम तो मैंने आपको बता रखा था क्लास में, मैग्नस प्रभाव थोड़ा सा नई चीज आ गई, एप्लीकेशन एक प्रकार से मैग्नस प्रभाव, तो उसको भी थोड़ी देर में देख लेंगे, तब तक आगे के क्वेश्चन देखते हैं। हो अगला क्वेश्चन क्या कहता है, अगला क्वेश्चन कहता है क्षैतिज से थीटा कोण पर पी आर, वाह भाई भाई साहब पर है, प्रक्षेपित पिंड के लिए उड्डयन काल एवं क्षैतिज परास का सूत्र ज्ञात कीजिए। तो भाई साहब मैंने इसकी डिटेल वीडियो बना रखी है, हमारे चैप्टर नंबर प्रक्षेप गति में जाइए, वीडियो का मजा उड़ाइए और T equal to two U sine theta upon G, ये होता है फॉर्मूला काय के लिए, उड्डयन काल के लिए two U sine theta by G. और क्षैतिज परास के लिए मैंने फॉर्मूला कराया था R equal to U square sine two theta बटे जी। तो ये भी करा रखें। वो कितने नंबर का, सात नंबर का। भाई साहब ये तो अति मचा दी, सात नंबर का प्रश्न कब आ गया। चलो जी कोई बात नहीं। अगला सवाल है, क्या सवाल है, क्या सवाल है, क्या सवाल है। देखिए एक साइकिल सवार 27 किलोमीटर प्रति घंटे की साल से साइकिल चला रहा है और जैसे ही वह सड़क पर 80 मीटर त्रिज्या के वृत्त पर मोड़ कर पहुंचता है, वह ब्रेक लगाता है और अपनी चाल को 0.5 मीटर पर सेकंड की एक दर से कम कर लेता है।
वृत्तीय मोड़ पर साइकिल सवार के नेट त्वरण की परिमाण व दिशा ज्ञात कीजिए। न्यूमेरिकल है बच्चों, इसको लास्ट में करते हैं, वीडियो के लास्ट में न्यूमेरिकल करेंगे, ओके। अगला सवाल देखते हैं जी, रेखीय प्रसार गुणांक, क्षेत्रीय प्रसार गुणांक की परिभाषा लिख करके उनमें संबंध। तो भाई एक क्यूब लेकर के, घनाकार क्यूब लेकर के मैंने आपको रेखीय प्रसार गुणांक और क्षेत्रीय प्रसार गुणांक जो है मैंने आपको करवाया था, ठीक है ना। दिखा देते हैं अभी, रेखीय प्रसार गुणांक और क्षेत्रीय प्रसार गुणांक में मैंने आपको संबंध कराया था, वो आप अभी देख लीजिएगा। ओके मित्रों, तो चलिए रेखीय प्रसार गुणांक की परिभाषा भी आ गई। तो परिभाषा तो मैं बता देता हूँ, रेखीय प्रसार गुणांक की मैंने बताया था, इसको अल्फा से डिनोट करते हैं। अल्फा इज इक्वल टू क्या होता है, देखिए प्रति एकांक लंबाई में प्रति एकांक तापमान में परिवर्तन में जो परिवर्तन आता है उसे हम क्या बोलते हैं, प्रति एकांक लंबाई के सापेक्ष में इकाई तापमान के परिवर्तन करने पर किसी धातु की पट्टिका में जो परिवर्तन आता है लंबाई में उसे हम क्या बोलते हैं, रेखीय प्रसार गुणांक। इसी प्रकार से क्षेत्रीय प्रसार गुणांक क्या आता है, प्रति एकांक क्षेत्रफल में प्रति एकांक तापमान में परिवर्तन किए जाने पर क्षेत्रफल पे जो परिवर्तन आता है उसे हम क्या बोलते हैं, क्षेत्रीय प्रसार गुणांक। यदि इसका प्रूफ की बात करते हैं तो मान लेते हैं एल लंबाई का एक वर्ग है जिसकी लंबाई एल है, गर्म करने पर इसकी लंबाई डेल्टा एल बढ़ जाती है, तो नई वाली लंबाई कितनी हो गई, एल प्लस डेल्टा एल। क्षेत्रफल पहला ए था, नया वाला क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, ए प्लस डेल्टा ए। तो देखिए क्षेत्रफल में परिवर्तन, अंतिम क्षेत्रफल ए प्लस डेल्टा ए जो होगा एल प्लस डेल्टा एल का स्क्वायर, तो क्षेत्रफल में वृद्धि A plus delta A minus A equal to L plus delta square minus L square, तो डेल्टा ए इक्वल टू कितना आ जाता है, two delta L plus L square. L square बहुत छोटा है, इसकी उपेक्षा कर देंगे, तो A equal to delta equal to two L delta L अपन जानते हैं, बीटा इक्वल टू कितना होता है, delta A upon delta T, तो beta equal to delta A upon delta T, delta A की वैल्यू रख दी अपन ने two L delta L upon L square, एक एल से एल कैंसिल हो गया, delta L upon L delta T जिसको अपन बोलते हैं टू अल्फा, मतलब बीटा इज इक्वल टू कितना हो गया टू अल्फा। इसका प्रूफ मैंने आपको डिटेल क्लास में कराया ही है, आप जानते ही होंगे। मेन इसकी डेफिनेशन आई थी तो वो मैंने बता दी। प्रति एकांक तापमान और प्रति एकांक लंबाई में जो परिवर्तन होता है लंबाई का वो कहलाता है अल्फा रेखीय प्रसार गुणांक, और प्रति एकांक क्षेत्रफल में प्रति एकांक तापमान के परिवर्तन में जो परिवर्तन नोटिस किया जाता है क्षेत्रफल में उसे हम बोलते हैं क्या, बीटा, यानी कि क्षेत्रीय प्रसार गुणांक। चलिए देखिए, तो जो अगला सवाल आया है इसका और वाला वो है न्यूटन का शीतलन नियम का वर्णन निम्न बिंदुओं पर अंतर्गत कीजिए। ये भी बड़ा क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन है कि न्यूटन के शीतलन नियम, पहला कह रहा है कि नियम एवं गणितीय रूप, मतलब न्यूटन का नियम बताओ, इसका गणितीय रूप लिखो। तो भाई साहब मैंने आपको इसका पूरा डिटेल क्लास में कराया है कि समान अवस्था रहने पर विकिरण द्वारा किसी वस्तु के ठंडे होने की दर यानी ऊष्मा क्षय होने की दर उस क्षण वस्तु के आसपास के वातावरण के तापांतर के अनुक्रमानुपाती होता, मतलब शीतलन की दर जो होती तापांतर के समानुपाती है। तो ये देखो भैया, शीतलन की दर और माध्य तापांतर के बीच में ग्राफ बनाना था, दूसरे में दिया गया है शीतलन वक्र, तो फटाक से आपको ये ग्राफ ठोक देना था, ये आ जाता। अगला क्या गया इसका गणितीय रूप में देख लो भाई साहब, तो गणितीय रूप में पहला तापमान थीटा वन है, टी टू के बाद थीटा टू है, तो शीतलन की दर कितनी हो गई, theta one minus theta two upon two, और माध्य ताप इतना हो गया, तो माध्य ताप का तापांतर कितना हो जाएगा वातावरण से, theta one plus theta two by two minus theta, और न्यूटन के शीतलन की दर इतनी आ जाएगी। अब इसमें बोला गया कि सीमाएँ बताओ भाई साहब, तो सीमाएँ नंबर वन, वस्तु से ऊष्मा का क्षय केवल विकिरण के द्वारा होना चाहिए, और वस्तु और उसके समीपवर्ती वातावरण का तापमान बहुत ज़्यादा अधिक नहीं होना चाहिए, मतलब तापांतर बहुत ज़्यादा अधिक नहीं होना चाहिए। तो ये था हमारा क्वेश्चन, इसका आंसर। <clears throat> चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर 17 का एक क्वेश्चन जो आया है, पहले उसे डिस्कस कर लेते हैं। इसमें एक मैग्नस प्रभाव आया है, थोड़ी सी थ्योरी इसको मैं लास्ट में बता दूंगा, और स्टोक का नियम आया है, स्टोक का नियम। तो देखिए स्टोक का नियम अपने मात्रक विमाव वाले चैप्टर में ही पढ़ा था। एक्चुअली ये होता है F equal to six pi eta R V. तो क्या बताया था स्टोक में कि यदि कोई गोलाकार ठोस जो होता है जिसकी त्रिज्या आर है, ओके, और अगर एक नियत वेग से किसी शान द्रव के अंदर गिरता है, अगर कोई ठोल गोलाकार ठोस है तो इस पर एक शान बल लगने लगता है, विरोधी बल लगता है, शान बल। तो इस बल के लिए बताया था स्टोक ने कि F जो होता है वो क्या होता है, X जो हुआ करता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू रेडियस होता है, F जो होता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू V हुआ करता है, ओके, और श्यानता के भी प्रोपोर्शनल हुआ करता है, ठीक है ना। तो तीनों को ले करके हल करने पर, तीनों को कंबाइन करने पर F is proportional to V R eta and F is equal to six pi eta R V। ये था स्टोक का नियम। तो एक बार इसको पढ़ देता हूं मैं। इस नियमानुसार यदि किसी गोलाकार ठोस जिसकी त्रिज्या आर है, किसी शान बल जिसका श्यानता गुणांक नीटा पर एक नियत वेग v से गिरता है, तो गति की दिशा के विपरीत एक शान बल लगता है और वो शान बल होता है F equal to six pi eta R V। ये था ये स्टोक का नियम। तो देखिए अब इसका, इस पेपर का लास्ट क्वेश्चन है, उसको देखते हैं। लास्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, बढ़िया क्वेश्चन पूछा गया है लास्ट में। सबसे अच्छा क्वेश्चन यही है इस पेपर का, सबसे डिफिकल्ट क्वेश्चन। एक साइकिल सवार 27 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से साइकिल चला रहा है। तो मान लीजिए एक साइकिल सवार है, वो 27 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से साइकिल चला रहा है। तो मैंने सबसे पहले क्या किया, 27 किलोमीटर प्रति आवर को मैंने बदल दिया किसमें, मीटर पर सेकंड में। आपको पता है कि मीटर पर सेकंड में बदलने के लिए क्या करते हैं, फाइव बाई एटीन का मल्टीप्लाई करते हैं, और जैसे मल्टीप्लाई करते हुए आ गया सात दशमलव पाँच मीटर प्रति सेकंड। तो ये साइकिल सवार की नई चाल मैंने लिख दी है। अब ये कह रहा है कि इतने की जैसे ही सड़क पर वह 80 मीटर त्रिज्या के एक वृत्तीय मोड़ पर पहुंचता है। देखो जैसे ही यहां पर ये वृत्तीय मोड़ पर, यहां तक सीधी सड़क थी, इसके बाद क्या हुआ, ये एक वृत्ति मोड़ पर एकदम से पहुँचा, ये वृत्ति मोड़ आ गया, ओके। तो वह क्या करता है, ब्रेक लगाता है। तो जैसे ही ब्रेक लगाएगा, कितने का ब्रेक लगाएगा, अपनी चाल को 0.5 मीटर पर सेकंड स्क्वायर की समान दर से कम करने लगता है। तो बच्चों ये दिया गया है त्वरण, ये कैसा त्वरण है, जो उसके वेग को कम कर रहा है। तो वेग कहाँ चल रहा था, आगे, और त्वरण कहाँ चलेगा, पीछे, क्योंकि इसका वेग जो था आगे की तरफ जा रहा था ना, तो इसका जो त्वरण जाएगा वो कहाँ जाएगा, पीछे की तरफ जाएगा, क्योंकि इसका वेग ये लगातार कम कर रहा है, ओके। तो ये स्पर्श रेखी त्वरण बन गया कितना, 0.5 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ये मैंने लिखा है पीछे की ओर। और ये स्पर्श रेखी त्वरण तो कर रहा है कम, मगर साथ ही साथ वृत्ति पथ में क्या कर रहा है, घूम रहा है, और घूमने के लिए कौन सा त्वरण जरूरी होता है, अभिकेंद्रीय त्वरण। तो ये देखिए केंद्र की तरफ लगने वाला अभिकेंद्रीय त्वरण, केंद्र कहाँ है, ये है। त्रिज्या कितनी है, 80 सेंटीमीटर इस पाथ की, ये गोल गोल जो घूम रहा है पाथ ऐसे घूमता ही जाएगा, है ना। तो ये 80 सेंटीमीटर, 80 मीटर इसकी त्रिज्या, सॉरी 80 मीटर। तो मैं इसका क्या निकाल लेता हूँ, अभिकेंद्रीय त्वरण का फॉर्मूला क्या होता है, A centripetal equal to V square upon R. तो वी स्क्वायर अपॉन आर का फॉर्मूला लगाइए, 80 का स्क्वायर, सॉरी माफ कीजिएगा, वी, वी माने वेग है, वेग मतलब 7.5 का स्क्वायर बटे आर त्रिज्या कितनी 80। हल करने पर मैंने निकाल दिया देखिए 0.70 यानी कि 0.7 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, 0.7 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ये आ गया इसका त्वरण। तो अब त्वरण आ चुका है हमारे पास। अब कह रहा है इसके बाद परिणामी त्वरण निकालिए। तो ध्यान से अगला डायग्राम दिखाता हूं मैं आपको परिणामी त्वरण के लिए। देखिए यहाँ पर दो त्वरण काम कर रहे हैं एक साथ, एक स्पर्शरेखी त्वरण और एक ये जो है आपका अभिकेंद्र त्वरण, और दोनों के बीच में देखिए कितना कोण बनेगा, 90 डिग्री का, क्योंकि स्पर्शरेखी त्वरण किस तरफ काम करेगा, वेग की दिशा में, और ये अभिकेंद्र केंद्र की दिशा में काम करेगा। तो इन दोनों के बीच में कितना कोण बन रहा है, 90 डिग्री। और 90 डिग्री पर जो परिणामी होता है, परिणाम कितना निकलता है, under root A square plus B square. तो यहाँ पे एक त्वरण ए सी स्क्वायर और एक त्वरण ए टी स्क्वायर, दोनों का हमने वर्क करके स्क्वायर रूट ले लिया, तो ये मेरे पास आ गया इसका परिणामी त्वरण 0.86 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। यह आ गया मेरे पास परिणामी त्वरण। अब कह रहा परिणामी त्वरण की दिशा ज्ञात करो। परिणामी त्वरण भाई साहब कैसे जाएगा, ऐसे जाएगा ना यहाँ से कुछ, यस। तो ये है इसकी दिशा क्षैतिज के साथ, है ना। तो मुझे ये निकालना है, तो इसके लिए क्या करूंगा मैं, मैं टेन अल्फा लगा लूंगा। तो tan alpha is equal to, इसको अल्फा बोल दिया, थीटा बोल दिया मैंने, थीटा ले लो। तो tan theta is equal to क्या होता है, लंब बटे आधार। तो लंब कितना है भाई साहब, ये एट है ना, यहाँ पे क्या लग रहा है, ए सी लग रहा है, ओके। तो लंब कितना हो गया ए सी, और आधार कितना हो गया ए टी। यहाँ भी बना दिया, यहाँ भी बना दिया, कहीं से भी देख लो आप लोग। तो लंब हो गया इतना, कितना अपने पास ए सी, और आधार कितना हो गया ए टी। दोनों को हल कर दिया तो आंसर कितना आ गया सात बटे पाँच। मतलब जो त्वरण है वो स्पर्श रेखी त्वरण की दिशा से कितने कोण पे बना रहा है, टेन इनवर्स सात बटे पाँच, ठीक है ना। इसको कैलकुलेटर से सॉल्व करो तो चौवन डिग्री के आसपास आएगा। खैर इतना ज़्यादा अपन को डीप में नहीं जाना है, तो करेक्ट यही इसका आंसर है। इस तरीके से आपका ये जो पेपर है यहाँ पर मैंने पूरा कर दिया है। आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए, प्लीज़ बताइए कि आपको मेरा सोल्यूशन कैसा लगा।
बड़ी मेहनत करी मैंने आपके लिए इस पेपर के सोल्यूशन को बनाने में। आप लोग ज़रूर इस वीडियो को पूरा पूरा देखिए, इसका लाभ लीजिए और आने वाले समय में जो आपकी परीक्षाएँ होने वाली हैं उसमें इस मार्गदर्शन का फ़ायदा उठाइए। तो प्यारे मित्रों, प्यारे बच्चों, आपका बहुमूल्य और कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। This is Lokesh sir signing off.